हाय एवरीवन, नमस्कार। आप सबके जैसे कि बहुत से कमेंट्स आ रहे थे कि मैम कैसे पता करें कि घर में बच्चा अभी भी उल्टा है या सीधा हो चुका है, मतलब कि घर में आपका बेबी नीचे की तरफ आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो आप कैसे पता करेंगे? क्योंकि जैसे आप सबको पता है ना कि normal delivery के लिए बच्चे का नीचे आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नीचे आने के साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि बच्चे का जो हेड है वो नीचे की तरफ होना चाहिए और पैर ऊपर की तरफ होना चाहिए। यही एक normal delivery के लिए सही पोजीशन मानी जाती है। अगर आपका बच्चा उल्टा है, मतलब कि ट्रांसवर्स या ब्रीच पोजीशन में है, मतलब कि बच्चे का सिर दाएं बाएं है या ऊपर है, तो ये बच्चे की उल्टी आड़ी तिरछी पोजीशन मानी जाती है। इस पोजीशन में बच्चे की normal delivery होना पॉसिबल नहीं होती है। ठीक है, तो ऐसे में डॉक्टर सी सेक्शन करने की सलाह देते हैं, मतलब ऑपरेशन डिलीवरी करने की सलाह देते हैं। तो आप कैसे पहचानेंगे कि आपका बच्चा सीधी पोजीशन में है या नहीं, कहीं बच्चा उल्टा तो नहीं है? तो ये वीडियो आप ध्यान से देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपका बच्चा उल्टी पोजीशन में है या सीधी पोजीशन में है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मेरी वही रिक्वेस्ट होती है आप सबसे कि चैनल को ज़रूर SCRIBE कर लीजिए इसी तरीके के और भी वीडियो देखने के लिए। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, बच्चे की सही पोजीशन को पहचानने का सबसे पहला जो सिम्टम होता है वो होता है बच्चे की मूवमेंट। अगर आपको आपके बच्चे की मूवमेंट नाभि के ऊपर फील हो रही है, आपकी जो नाभि है उसके ऊपर अगर आपको बच्चे की मूवमेंट फील हो रही है, तो इसका मतलब है कि आपका बच्चा सही पोजीशन में है, मतलब सीधी पोजीशन में है, मतलब कि बच्चे का हेड नीचे है, सर नीचे है और पैर ऊपर है, जो कि normal delivery के लिए सही पोजीशन मानी जाती है। ठीक है, लेकिन वहीं अगर आपको आपके बच्चे की मूवमेंट नाभि से नीचे फील हो रही है, मतलब प्राइवेट पार्ट एरिया के आसपास फील हो रही है, तो इसका मतलब है कि आपका बच्चा उल्टी पोजीशन में है, मतलब बच्चे के पैर नीचे हैं और सर ऊपर है। ठीक है, तो ये हुई एक ट्रिक। दूसरी ट्रिक है पेट का शेप। पेट का शेप कैसे? अगर आपका पेट का शेप नीचे ही नीचे ही रह गया है, ऊपर से पेट खाली हो गया है, तो ये सिम्टम भी होता है कि आपका बच्चा सीधी पोजीशन में है। लेकिन अगर आपका पेट ऊपर की तरफ भी बड़ा हुआ है, पूरा जैसे था पहले वैसे ही है, मतलब ऊपर की तरफ आपका पेट ज़्यादा बड़ा हुआ है, नीचे इतना ज़्यादा पेट नज़र नहीं आता है, तो इसका मतलब है कि आपका बच्चा उल्टी पोजीशन में है, मतलब कि बच्चे का सर ऊपर और पैर नीचे है। ठीक है, तो इस ये भी एक तरीका है। और आपको सांस लेने में भी तकलीफ नहीं होती है अब, तो इसका मतलब है। तीसरा तरीका है, अगर आपको नौवें महीने में भूख ज़्यादा लगने लगी है और आपको ना तो सीने में जलन होती है कि आपका बच्चा आप सीधी पोजीशन में है, मतलब बच्चे का सर नीचे और पैर ऊपर है। लेकिन अगर आपको सीने में जलन ज़्यादा होती है, भूख नहीं लगती है और साथ में आपको सांस लेने में भी तकलीफ हो रही है, इसका मतलब है कि आपका बच्चा उल्टी पोजीशन में है, ठीक है, बच्चे का सर ऊपर है और पैर नीचे है। अब अगर आपको लग रहा है कि आपके बच्चे की जो पोजीशन है वो उल्टी है, जो मैंने सिम्टम बताए हैं वो मिल रहे हैं अगर, तो क्या बच्चा मेरा सीधा होगा? तो फ्रेंड्स, अगर आपकी pregnancy का सातवां आठवां महीना चल रहा है और बच्चा ब्रीच पोजीशन में है, मतलब कि उल्टा है, तो अभी चांसेस हैं कि आपका बच्चा सही पोजीशन में आ सकता है। वैसे तो काफ़ी लेडीज़ में ये देखा गया है कि बच्चा डिलीवरी तक भी अपनी सही पोजीशन में आ जाता है, तो आपको भी घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको डिलीवरी तक वेट करना चाहिए। शायद हो सकता है कि आपका बेबी सही पोजीशन में आ जाए डिलीवरी टाइम तक, क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो डिलीवरी के एक दो दिन पहले या डिलीवरी के टाइम भी सही पोजीशन में आ जाते हैं। तो आपको भी डिलीवरी तक वेट करना चाहिए, घबराना बिल्कुल नहीं चाहिए। और जैसे कि मैंने चैनल पर वीडियो शेयर किए हुए हैं कि आप अपने बच्चे को सीधी पोजीशन में कैसे ला सकते हैं, तो आप वो भी जाके देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care, thank you so much.